Hello and welcome guys to Upgrade. आज के इस Video में डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी की तरफ से आई रिक्रूटमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। ये recruitment BARC Bhabha atomic research centre की तरफ से आई है। एडवर्टीजमेंट नंबर जिसका है zero three two thousand and twenty three slash B A R C. बात करें ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट डेट की तो 24 अप्रैल से आपका शुरू हो चुका है। लास्ट डेट है 22 मई। यहाँ पर रिक्रूटमेंट पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर ऑफिसर सी की 181 पोस्ट है। ग्रुप ए लेवल का ये जॉब है। पे लेवल 10 यहाँ रहने वाला है। सेकंड पोस्ट है साइंटिफिक असिस्टेंट बी की, ये ग्रुप बी की जॉब है। टेक्नीशियन बी जिसमें आईटीआई वाले फिल करेंगे, यहाँ पर 24 वैकेंसीज हैं। बात करें ट्रेनिंग स्कीम की, स्टाइपेंडरी ट्रेनी कैटेगरी 1 और कैटेगरी 2 की जो हमेशा आती है, इस बार भी आई है। इस बार वैकेंसी बहुत ज़्यादा आई है, पहले से कई गुना ज़्यादा। देख सकते हैं 1216 पद है कैटेगरी 1 के लिए और 2946 पोस्ट है कैटेगरी 2 के लिए। डिटेल वैकेंसीज की बात करें तो देख सकते हैं। बात करें कौन कौन से ब्रांचेस डिसिप्लिन एलिजिबल है तो यहाँ पर department of bio science, biochemistry, chemistry, physics, agriculture, chemical, civil. Civil की बात करें तो यहाँ पर टोटल 20 पोस्ट है। 7 अनरिजर्व के लिए, 3 ई डब्ल्यू एस, ओ बी सी के लिए 6, 1 एस सी एस टी के लिए, एक 3 एस सी के लिए। कंप्यूटर साइंस भी एलिजिबल है। ड्रिलिंग, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल की बात करें तो अगर आप बी बी टेक कर रखे हैं तो यहाँ पर बहुत अच्छा मौका है। टोटल पोस्ट 23 है, अनरिजर्व की 10 है, ई डब्ल्यू एस की 3 है, ओ बी सी की 7 है, एस टी की 1 है और एस सी की 2 है। बी बी टेक इलेक्ट्रिकल में अगर आपका है या फिर electrical and electronics triple E में भी है तो आप इस पोस्ट को फिल करने के लिए एलिजिबल है। बात करें इलेक्ट्रॉनिक्स की तो उनकी भी 15 पोस्ट है। इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग मैकेनिकल के लिए भी है, मेटलर्जी और माइनिंग इंजीनियरिंग के लिए। तो टेक्निकल ऑफिसर सी के लिए इस बार पोस्ट निकाली गई है BARC की, एक बहुत अच्छा मौका है। नेक्स्ट बात करें नेक्स्ट डिसिप्लिन की तो देख सकते हैं। बात करें लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंसेस के लिए, यहाँ पर केवल टोटल एक पोस्ट निकाली गई, वो भी अनरिजर्व्ड के लिए। यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें तो एम लिब चाहिए और 4 साल का एक्सपीरियंस भी रिक्वायर्ड है। साइंटिफिक असिस्टेंट बी की अब बात करते हैं, यहाँ पर फूड टेक्नोलॉजी या होम साइंस या न्यूट्रिशन डिसिप्लिन रिक्वायर्ड है। यहाँ पर टोटल 7 पोस्ट है, 3 अनरिजर्व्ड के लिए, 3 ओबीसी और 1 एससी के लिए। मिनिमम डिग्री चाहिए बीएससी फूड टेक्नोलॉजी में या होम साइंस या न्यूट्रिशन में आपका होना मस्ट है। टेक्नीशियन बी की बात करें तो यहाँ पर बॉयलर अटेंडेंट का पोस्ट निकाला गया है। टोटल 24 वैकेंसी है, 10 अनरिजर्व्ड के लिए, 4 ईडब्ल्यूएस, 6 ओबीसी, 3 एसटी और 1 एससी के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं, यहाँ पर बॉयलर अटेंडेंट का भी certificate with degree is must. बात करें कैटेगरी 1 की तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ होना चाहिए diploma with 3 years after 10th या 2 इयर्स आफ्टर 12th ITI या बीएससी। यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन आपका ये है। यहाँ पर डिसिप्लिन की बात करें, यहाँ आप देख सकते हैं बायोकेमिस्ट्री है, बायो साइंस है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, कंप्यूटर साइंस है, एग्रीकल्चर है, हॉर्टिकल्चर है। केमिकल इंजीनियरिंग के लिए इस बार बहुत अच्छी वैकेंसी है, 171 पोस्ट है ये। यहाँ पर आप देख सकते हैं वन पोस्ट है केमिकल इंजीनियरिंग के लिए। इलेक्ट्रिकल वालों के लिए, इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा वालों के लिए 144 वैकेंसीज है। यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए 98 वैकेंसीज है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए 59 है। मैकेनिकल के लिए बहुत बम्पर वैकेंसी है। मैकेनिकल डिप्लोमा के लिए 328, जिसमें एक से 103 जनरल की वैकेंसीज है। आगे बात करें मेटलर्जी है, एग्रीकल्चर है, सिविल वालों के लिए ओनली 62 पोस्ट है। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए चार पोस्ट है। आगे फर्दर देख सकते हैं कैटेगरी टू की, तो यहाँ पर पोस्ट है फिटर का, टर्नर मैकेनिस्ट का, वेल्डर का, mechanic machine tool maintenance, electrician की यहाँ पर 399 पोस्ट है। Mechanic refrigeration and air conditioning mechanic की पोस्ट आई है। यहाँ पर further draughtsman, mechanical draughtsman, civil, mason, plumber, carpenter, mechanic motor vehicle. अब ये फर्दर देख सकते हैं किस कैटेगरी में आपको फिल करना और किस कैटेगरी में कौन सी वैकेंसी। ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो यहाँ पर देखते हैं टेक्निकल ऑफिसर सी का। यहाँ पर टेक्निकल ऑफिसर सी के लिए डायरेक्ट इंटरव्यू रखा गया है। नंबर ऑफ एप्लीकेशंस पे डिपेंड करता है, अगर नंबर ऑफ एप्लीकेशंस ज़्यादा होंगे तो एग्जाम कंडक्ट होगा, अगर नहीं होंगे तो डायरेक्ट इंटरव्यू कराया जाएगा। बात करें scientific assistant B category one के लिए, साइंटिफिक असिस्टेंट बी और कैटेगरी वन के लिए यहाँ पर रिटन टेस्ट होने वाला है। चालीस क्वेश्चंस दिए जाएंगे और हर क्वेश्चन तीन मार्क्स का एज यूजुअल होने वाला है with one marks of negative marking. जो कैटेगरी सेकंड और टेक्नीशियन बी की, तो यहाँ पर प्री होगा, एडवांस टेस्ट होगा, फिर उसके बाद आपका स्किल टेस्ट भी होगा। हाउ टू अप्लाई की बात करें तो यहाँ पर आप B A R C online exam dot com पर जाकर के आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करना स्टार्ट कर सकते हैं, जो कि शुरू हो चुका है, चौबीस अप्रैल से शुरू हो चुका है। बात करें फ़ी की तो टेक्निकल ऑफिसर सी के लिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये फ़ीस है। ये fees general, E W S and O B C category के लिए है। यहाँ पर S C, S T and female candidate के लिए कोई फ़ीस नहीं है, नील फीस लग रही है। साइंटिफिक असिस्टेंट बी के लिए डेढ़ सौ रुपये है, वही same general, E W S and O B C के लिए। S C, S T, physically handicapped and women candidate के लिए कोई फ़ीस नहीं लग रहा है। टेक्निकल टेक्नीशियन बी के लिए सौ रुपये फ़ीस है। अगेन कैटेगरी वन एंड टू के लिए यहाँ देख सकते हैं, कैटेगरी वन के लिए डेढ़ सौ रुपये है और कैटेगरी टू के लिए सौ रुपये है। Again S C, S T, women and physically handicapped candidates के लिए फ़ीस नील है। सेंटर्स की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हैं कौन कौन से सेंटर्स रहने वाले हैं। आप अकॉर्डिंगली भरिएगा किस शहर में आपको एग्ज़ाम देना है, आप अपने लोकेशन के हिसाब से फिल करिएगा फॉर्म भरते टाइम। तो आज के वीडियो में यही एक अपडेट था। ऐसे ही जॉब रिलेटेड अपडेट्स के लिए SUBSCRIBE करें हमारे चैनल को। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye.